चेनिंग की दूसरी बुनियादी समस्या एक पॉइंट से चेन तक perpendicular खींचना है। यहाँ मान लें कि ए बी चेन लाइन है और सी वह पॉइंट है जहाँ से perpendicular खींचना है। चेन लाइन पर एरो के साथ एक पॉइंट की निशानी लगाएँ। इस पॉइंट का नाम डी रखते हैं। सीडी की लंबाई जितनी एक लाइन डोरी लें। उसके बाद डोरी की लंबाई पकड़ते हुए चेन लाइन पर सी की दूसरी ओर एक अन्य पॉइंट ई की निशानी इस तरह लगाएँ कि सीडी और सीई बराबर हों। चेन लाइन पर डीई की दूरी माप लें। इस दूरी के मध्य बिंदु की निशानी लगाएँ। इस पॉइंट का नाम एफ़ रखते हैं। Line C F chain line A B की perpendicular होगी, क्योंकि लाइंस सी डी और सी ई समद्विबाहु त्रिभुज सी डी ई की समान भुजाएँ हैं। इसलिए याद रखें कि एक पॉइंट से चेन लाइन तक perpendicular खींचने के लिए चेन लाइन पर पॉइंट के किसी भी ओर लाइन डोरी की समान लंबाइयों की निशानी लगाएँ। पॉइंट से इन दो निशानियों के मध्य बिंदु तक चेन लाइन का perpendicular होगा।